नमस्कार साथियों, तो चलिए आज के Dainik Jagran में क्या खास खबरें हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और याद रखिए, Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण है तो इसमें आप लोगों को महत्वपूर्ण खबरें ही देखने को मिलेंगी। 1961 के बाद पहली बार दिल्ली मुंबई में साथ पहुंचा मानसून। आप आप देखेंगे कि आर्थिक राजधानी मुंबई में दो हफ्ते की देरी और राजधानी दिल्ली में दो दिन पहले दस्तक। धीमी शुरुआत के बाद तेज हुई गति, दो दिन में पूरे देश में सक्रिय हो जाएगा मानसून। खरीफ फसलों की खेती में जुटे किसानों को मिलेगी राहत और धान रोपाई में आएगी तेजी। और आप देखिए, अच्छी मानसून का लाभ क्या होगा, कृषि उत्पादकता बढ़ती है और जिससे स्टॉक मजबूत होता है। और आप देखिए, ग्रामीण आय बढ़ने से उपभोक्ता उत्पादों की मांग बढ़ती है, बाजार में मांग निकलने से आर्थिकी को गति मिलती है और कृषि उत्पादों की कीमत और महंगाई नियंत्रित रहती है। कमजोर मानसून से संकट क्या होते हैं, ग्रामीण क्षेत्रों से ट्रैक्टर व अन्य उत्पादों की मांग घटती है और सरकार को आयात पर ज्यादा खर्च करना पड़ता है। कृषि कर्ज माफी जैसे कदम भी सरकार उठाती है। सूखा की स्थिति में सब्सिडी भी प्रायः बढ़ जाती है। और मानसून होता क्या है, तो आप देखेंगे कि मानसून या इसे फिर आप लोग पावस भी कहते हैं, मूलतः अरब सागर की ओर से भारत के दक्षिण पश्चिम तट पर आने वाली हवाओं को कहते हैं, जो भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश आदि में भारी वर्षा करती हैं। और एक ये ऐसी मौसमी पवनें होती हैं जो दक्षिणी एशिया क्षेत्र में जून से सितंबर तक प्रायः चार माह तक सक्रिय रहती हैं। अगर आप लोग देखना चाहें तो ये अरब सागर आप लोग देखेंगे, देख रहे हैं आप लोग, इसी की बात हो रही है। और देखिए, खरीफ फसलों के बारे में भी आप लोग याद रखा करिएगा। कई बार आप देखते हैं कि क्या खरीफ फसलों से भी क्वेश्चंस पूछ लेता है आपसे, कौन कौन सी खरीफ की फसलें रहती हैं। आप देखते हैं कि धान हो गई, मक्का, ज्वार, बाजरा, मूंग, मूंगफली, गन्ना, सोयाबीन, इन सब की बात हो रही है। ये आप लोगों को याद रखना चाहिए। खरीफ की फसल मुख्यतः आप देखेंगे जिन्हें जून जुलाई में बो देते हैं और अक्टूबर के आसपास आप लोग काट लेते हैं, तो उसी उन्हीं को आप लोग कहते हैं। मूंग हो गया, उर्दा उदर जिसे कहते हैं, अरहर कहते हैं, तिल, सोयाबीन, मूंगफली, इसी समय तो बो ही जाती हैं, तो उन्हीं सब की बात हो रही है। शिमला में जुटान से पहले फिर आशंकाओं में विपक्षी एकता। ये आप देखते हैं कि 2024 में है आपके देश में लोकसभा के चुनाव। किसके? लोकसभा के चुनाव। लोकसभा में कितनी सीटें हैं? 543 सीटें हैं। अगर आपको लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रही।
और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल है तो आप लोगों का वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने जाते होंगे। आप देखिए कि 2024 तक जब तक चुनाव नहीं होता है, गठबंधनों की बात चलती रहती है, तो ज़्यादा आप लोगों के लिए ज़रूरी नहीं है, बस आप लोग लोकसभा के बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखिएगा। मणिपुर में हिंसा पर काबू पाने का किया गया दावा। या आप देखते हैं कि जो जातीय हिंसा मणिपुर में फैली हुई है उसी को लेकर बात हो रही है। मणिपुर की राजधानी इम्फाल है, इसकी सीमा नागालैंड, असम, मिजोरम से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा म्यांमार से लगती है इसकी सीमा। भारत और मिस्र द्विपक्षीय संबंधों को रणनीतिक साझेदारी में बदलेंगे, प्रधानमंत्री मोदी और राष्ट्रपति अल सीसी ने किए समझौते पर हस्ताक्षर। कृषि स्मारकों, पुरातात्विक स्थलों तथा प्रतिस्पर्धा कानून के क्षेत्र में एमओयू पर भी हस्ताक्षर किए गए हैं। प्रधानमंत्री ने विभिन्न क्षेत्रों के दिग्गजों से की भेंट, आर्थिक बुनियादी ढांचे के विकास और ऊर्जा सुरक्षा पर चर्चा की है। और मोदी साहब को मिस्र का सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ द नील मिला है। तो ये आप लोगों को जरूर याद रखना है कि मिस्र की राजधानी क्या है, काहिरा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी ने रविवार को देश के सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ द नील से सम्मानित किया है। यह प्रधानमंत्री मोदी को दिया गया तेरहवां सर्वोच्च राजकीय सम्मान है, ये आप लोगों को याद रखना है। पीओके में भूमिगत बंकर और सुरंगें बना रहा है चीन। ये पी पीओके आप देखिए, चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे सीपीईसी की सुरक्षा के बहाने चीन नियंत्रण रेखा एल ओ एल ओ सी पर आप देखते हैं कि रक्षा बुनियादी ढांचा बनाने में पाकिस्तानी सेना की मदद कर रहा है। और जो हम लोग यहाँ की बात हो रही है, देखिए पीओके जो पाकिस्तान के कब्जे में है ना हमारा हिस्सा, उसी से आप देखते हैं वहीं की बात हो रही है। चाइना इस तरह की हरकतें करता रहता है, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। आपातकाल कभी ना भुलाया जाने वाला दौर, ये आप देखते हैं कि 25 जून 1975 को उस समय तत्कालीन जो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, हमारे देश की पहली महिला प्रधानमंत्री, उन्होंने जो, जो राष्ट्रीय आपातकाल लगाया था ना, वो बड़े-बड़े नेताओं को आपने देखा होगा कि जेल में उठा के डाल दिया गया था, उसी की बात कर रहे हैं। ओबामा में के कार्यकाल में अमेरिका ने छह मुस्लिम देशों पर की बमबारी। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने भारत में अल्पसंख्यकों के साथ भेदभाव के आरोप पर अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक हुसैन ओबामा को अड़े हाथ लिया है। ये आप देखते हैं कि पहले इन्होंने अभी ओबामा साहब ने जो टिप्पणी की हुई है ना भारत पर, तो उसी को लेकर आप देखते हैं कि पलटवार है। लिव इन नहीं, पारंपरिक विवाह के पक्ष में है कानून, ये हाई कोर्ट कह रहा है। आजकल आप देख रहे हैं कि लिव इन रिलेशन ज़्यादा चालू है ना, तो उसी को लेकर आप देख रहे हैं कि ये हमारी टिप्पणी कर रहा है। कौन? हाई कोर्ट टिप्पणी कर रहा है। बालेश्वर के बाद वनकुंडा बनकुड़ा में एक ही ट्रैक पर भिड़ी दो मालगाड़ियां।
ये आप देखते हैं आजकल इस तरह की रेल गाड़ियां भी काफ़ी बढ़ रही हैं। लड़ाकी मोर्चे पर लौटे रूसी ने ली राहत की सांस। बेलारूस में रहेगा पेंगोजिन, लेकिन अभी उपस्थिति स्पष्ट नहीं है। पुतिन ने कहा कि यूक्रेन के खिलाफ कार्रवाई पूर्ववत जारी रहेगी। अभी आपने देखा होगा कि जो वैगनर ग्रुप है, एक, एक प्राइवेट आर्मी आप लोग कह सकते हैं कि कहाँ की है, रूस की। उसी के आप देखते हैं कि देश के खिलाफ ही एक तरह से उन्होंने मोर्चा खोल दिया था, पुतिन के खिलाफ ही मोर्चा खोल दिया था, तो वही चिंता का कारण बन चुका था। अब आप देखते हैं कि क्या हो चुका है, इन दोनों में समझौता हो चुका है। ये आप देखेंगे तो देखिए ये रूस आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये हमारा प्यारा भारत है। रूस यूक्रेन के बीच लंबे समय से युद्ध भी चल रहा है। राजस्थान के पेपर लीक मामले में ईडी की जांच का दायरा बढ़ा। कैलाश मीणा की हत्या के पीछे लेन देन की होगी जांच। पेपर बेचने के मामले में आ रहा है एक विधायक का नाम। ये आप देखिए ईडी की बात करें तो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की बात कर रहा हूं, प्रवर्तन निदेशालय। और आप देखते हैं कि इसकी स्थापना कब हुई थी, 1 मई 1956 में हुई थी। नई दिल्ली में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और राजस्थान की बात करें तो आप देखेंगे ये राजस्थान है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में आप देखें तो गुजरात हो गया, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब से लगती है। और आप देखेंगे कि क्षेत्रफल इसका देखें तो 3,42,239 वर्ग किलोमीटर में देखने को मिलेगी। और आप देखते हैं कि अशोक गहलोत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, कलराज मिश्रा यहाँ के राज्यपाल हैं। विधानसभा में 200 सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें आपको देखने को मिलती हैं। और आप देखिए जैसे तैसे पेपर होते हैं, मालूम चलता है फिर आप लोगों को कि वो आउट हो गया, वो आप देखिए लीक हो गया, उसमें धांधली हो गई। आप देखिए जो बेहतर मेहनत करते हैं, ईमानदारी से मेहनत करते हैं, उनकी ज़िंदगी पर यह हथौड़ा चलता है। बिना बहस के पास हो रहे राज्यों में अधिकांश बिल। राज्यों ने एक साल में पास किए 500 से ज़्यादा बिल, 56% एक ही दिन में पास। पीआरएस लेजिस्लेटिव रिसर्च की रिपोर्ट के अनुसार विधानसभाओं की बैठकों में कमी। बिहार, गुजरात, पंजाब, बंगाल में 2022 में सभी बिल पेश होने के एक दिन ही पास हो गए थे। आपने देखा होगा 3 कृषि कानून आए हुए थे, ज़्यादा उन पर बहस नहीं हुई थी। और आपने देखा होगा लोकसभा राज्यसभा से पास करवा दिए गए थे। बाद में आपने देखा है कि भारी विरोध हुआ, इतने आप देखिए किसान उसमें शहीद हुए। और आपने देखा होगा किसान डटे रहे, बाद में आपस क्या लेना पड़ा, वापस लेने पड़े। अब आप सोचिए पहले अगर किसानों से बात कर ली जाती, विपक्ष से बात कर ली जाती, उसके बाद अगर आप देखिए कानून लाए जाते, अच्छे से बहस हो जाती राज्यसभा लोकसभा में, तो इतना सब नुकसान ना उठाना पड़ता, इतने लोगों की जान ना जाती। और आप देखते हैं यही राज्य राज्यों में हो रहा है कि 61% काम बजट सत्र के दौरान हुआ राज्य विधानसभाओं के कुल सालाना कामकाज का। 90% काम बजट सत्र के दौरान हुआ तमिलनाडु में, गुजरात, राजस्थान में 80-80%।
दस दिन के गोवा विधानसभा सत्र में 26 बिल आखिर दो दिनों में पेश कर पास किए गए। जुलाई 2022 में सत्र बाकी दिन बेहद कम कामकाज हुआ। और आप देखते हैं कि 15 बिल एक दिन में दिसंबर 2022 में हरियाणा विधानसभा में पेश किए गए, अगले दो दिन में सब पास हुए। तेरह बिल एक दिन में पास किए गए सितंबर 2022 में आंध्र प्रदेश विधानसभा ने छह बिल दोनों सदनों में एक ही दिन में पेश और पास हुए। अठासी बिल सर्वाधिक असम विधानसभा ने पास किए 2022 में। तमिलनाडु ने इकतीस और गोवा ने आप देखिए अड़तीस बिल पास किए, सबसे कम तीन बिल नागालैंड ने पास किए। अब आप देखेंगे इस पर काहे के लिए, आपकी विधानसभा काहे के लिए, आप लोग विधान विधायकों को चुनते किस लिए? अच्छे से बहस हो, सत्ता पक्ष उस पर कुछ बोले, विपक्ष कुछ बोले और एक निष्कर्ष निकले कि वो सही है या गलत है, उसमें कुछ सुधार हो सकता है या नहीं, तो वो आप देखते हैं उसके लिए हम लोगों ने नेताओं को चुना है, लेकिन वो बहस ही नहीं हो रही है। और अधिकतर मामले में क्या है कि आप देखते हैं उनके पास बहुमत रहता है तो उन्हें ज़्यादा परेशानी भी नहीं होती है, वो आसानी से पास करवा लेते हैं। ये आप देखिए राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से जुड़ी हुई खबरें हैं। राजधानी में सीवर से जुड़े 309 नाले बढ़ा रहे यमुना में प्रदूषण। ये उपराज्यपाल आप देखते हैं कि क्या रहता है ना, डायरेक्ट आप देखते हैं कि नदियों में ही नालों को छोड़ दिया जाता है और उसीलिए आप देखते हैं कि नदियां इतनी क्या है, गंदगी से भरी पड़ी हुई है। और यमुना की बात करें तो यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है ना, बंदरपूंछ चोटियां उत्तराखंड उत्तरा उत्तरकाशी से, और इलाहाबाद में आप देखते हैं कि गंगा में मिल जाती है, उसी नदी की बात हो रही है। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि इससे पहले भी हमारे प्रधानमंत्री साहब को कई देशों के सर्वोच्च पुरस्कार मिल चुके हैं। सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पपुआ न्यूगिनी का कम companion of the order of Logohu, Fiji का the companion of the order, Palau गणराज्य का एबाकल अवार्ड, भूटान का ऑर्डर ऑफ the Druk Gyalpo, America का लीजन ऑफ मेरिट, बहरीन का King Hamad order of the Renaissance, Maldives का the order of the distinguished rule of Nishan Izzuddin, और रूस का order of Saint Andrew award, संयुक्त अरब अमीरात का ऑर्डर ऑफ जायद अवार्ड, फलिस्तान का फलस्तीन का the grand collar of the state of Palestine award, Afghanistan का the state order of Ghazi Amir Amanullah Khan, Saudi Arab का order of Abdul Aziz Al Saud Saud. ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस आप देखते हैं कि पूछ लेता है कि ये कहाँ का है, किसे दिया गया है, तो जरूर आप लोगों को याद रखना चाहिए। काहिरा में गीजा के पिरामिड देखने को के लिए आप देखते हैं हमारे प्रधानमंत्री साहब गए हैं।
अल हाकिम मस्जिद काहिरा की चौथी सबसे पुरानी मस्जिद है। यह शहर की दूसरी फातिमी मियाँ दौर की मस्जिद है। मस्जिद आप देखते हैं कि 13,560 वर्ग मीटर के क्षेत्र में फैली हुई है। अमेरिका से ड्रोन सौदे की अंतिम कीमत तय करना बाकी है। रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि अधिग्रहण की प्रक्रिया को देना है अंतिम रूप। और आप देखिए इकतीस एम क्यू नाइन भी ड्रोन की अनुमानित कीमत आप देखिए तीन दशमलव जीरो सात दो अरब डॉलर होगी इसकी। मोदी की यात्रा भारत अमेरिका संबंधों में नए अध्याय की शुरुआत है, ये अमेरिकी राजदूत कह रहे हैं। अब आप देखेंगे कि ये राजनीति से जुड़ी खबरें हैं, इसमें आप लोग देखिए चुनाव होते रहते हैं, विधानसभा लोकसभा। ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग। संवैधानिक संस्था है। संवैधानिक संस्था कहने का मतलब क्या होता है? संविधान के अनुच्छेद एक अनुच्छेद में किसी अनुच्छेद में उसकी स्थापना की बात की जाए। और आप देखेंगे कि चुनाव आयोग की स्थापना की बात किसमें कही गई है? आर्टिकल 324 में। और आप देखते हैं कि संवैधानिक संस्था अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है। कब इसकी स्थापना हुई थी? 25 जनवरी 1950 में। नई दिल्ली में आप लोगों को हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे हमारे। देश में ला, देश भर में लागू किया जाए उत्तर प्रदेश में बना लव जिहाद के विरुद्ध कानून। ये कौन कह रहे हैं? योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के हैं ना, वही कह रहे हैं। ये आप देख लीजिए उत्तर प्रदेश, लखनऊ इसकी राजधानी, अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, आठ राज्यों से लगती है इसकी सीमा और एक केंद्र शासित प्रदेश नई दिल्ली से इसकी सीमा लगती है। विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें आपको लोगों को देखने को मिलेगी। राजनीति की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। उत्तर प्रदेश में लव जिहाद का पर कानून क्या है? कानून के मुताबिक धर्म परिवर्तन के लिए इच्छा संबंधी घोषणा पत्र जिला मजिस्ट्रेट के पास 60 दिन पहले देना होगा। यदि इसमें कोई दोषी पाया जाता है तो लव जिहाद कानून के तहत गैर जमानती धाराओं में मामला दर्ज करने और 10 साल की कड़ी सजा का प्रावधान है। मध्य प्रदेश में भी यूपी की तरह ही यह नियम 60 दिनों का ही है और इसमें धर्म परिवर्तन के लिए इच्छा संबंधी घोषणाएं जिला मजिस्ट्रेट के पास देना होगा और जांच के बाद ही यह धर्म परिवर्तन और शादी मान्य व वैधानिक होगी। वहां भी दोषियों को गैर जमानती धाराओं में मामला दर्ज करने और 10 साल की कड़ी सजा का प्रावधान है। वहीं हिमाचल प्रदेश सरकार ने धर्म परिवर्तन के लिए इच्छा संबंधी घोषणा पत्र जिला मजिस्ट्रेट के पास जमा करने की अवधि 3 दिन रखी है और इन तीस दिनों 30 दिन रखी है और 30 दिनों में जांच कर सुनिश्चित किया जाएगा कि यह धर्म परिवर्तन स्व इच्छा से हो रहा है या इसमें कोई दोषी पाया जाता है, तो दोषी को 1 से 5 साल तक की कैद हो सकती है। एक बात और आप लोगों को बता दूं कि देखिए, धर्म परिवर्तन को आपका संविधान रोकता नहीं है। आप करिए, अगर आपकी किसी धर्म में आस्था है तो आप जा सकते हैं, लेकिन वो लालच धोखे से जबरदस्ती नहीं होना चाहिए, ठीक है। और इसलिए आप देख रहे हैं जो कानून आ रहे हैं उसमें लिखा जा रहा है जबरन धर्म परिवर्तन को रोकता है ये कानून, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। सुप्रीम कोर्ट ने किशोरी की कस्टडी पर हाई कोर्ट के फैसले पर रोक लगाई। इस सुप्रीम कोर्ट ने एक बार किशोरी की कस्टडी को लेकर चल रही कानूनी लड़ाई पर संज्ञान लिया है। सर्वोच्च न्यायालय ने उड़ीसा हाई कोर्ट के फैसले की एक पेंस पर अंश पर रोक लगाते हुए गोद लेने वाले माँ बाप को बच्ची को बच्ची को उस जैविक पिता को सौंपने से फिलहाल रोक दिया है। जस्टिस बी वी वी नागरत्ना व मनोज मिश्रा को अवकाशकालीन पीठ ने विगत शुक्रवार को फैसला सुनाया है और ताकि 12 वर्षीय की कस्टडी उसके जैविक पिता की दैनिक से रोका जाए। अति संरक्षित जनजाति की महिलाओं ने देखी पहली बार ट्रेन। ये आप देखिए, हमारी छत्तीसगढ़ ने से 80 सदस्यों का दल राष्ट्रपति भवन गया था। इनमें 12 महिलाएं भी शामिल थी। इन अति संरक्षित जनजातियों को राष्ट्रपति के दत्तक पुत्र का दर्जा मिला है। द्रौपदी मुर्मू हमारे देखिए देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति, पहली जनजा आप देखते हैं आदिवासी राष्ट्रपति हैं ये। एक किशोरों के मतांतरण में वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क का प्रयोग करता था बद्रो। ये क्या होता है? बी वीपीएन। वीपीएन एक ऐसा टूल है जो इंटरनेट का सामान उपयोग करने वाले लोग नहीं खरीदते। इसका प्रयोग बड़ी-बड़ी कंपनियां साइबर सुरक्षा के साथ अवैध गतिविधियां संचालित करने वाले भी करते हैं और यह डाटा इनक्रिप्टेड रखता है, यानी कि वीपीएन उपयोगकर्ता लोकेशन, जगह और आपकी आइडेंटिटी पहचान को छिपा देता है इससे। या आप देखिए, श्री अमरनाथ जी की पवित्र गुफा में बाबा बर्फानी पूरे आकार में विराजमान है और तीर्थ यात्रा को सुगम व सुविधायुक्त बताने बनाने के लिए जम्मू कश्मीर प्रशासन ने सभी तैयारियां भी शुरू कर ली हैं। आप लोग भी जाते होंगे, अगर दिलचस्पी हो तो हो आया करिएगा। नक्सली क्षेत्र में पुस्तकालय लिख रहे हैं शिक्षित व स्वावलंबी समाज की पटकथा।
ये आप देखते हैं कि वर्षों से नक्सलियों के खौफ में रहे झारखंड के लोहरदगा जिले में दिख रहा है बड़ा बदलाव। अब आप देखिए पहले बहुत हुआ करते थे नक्सली, अब आप देखते हैं काफ़ी हद तक मेन धारा में जुड़ रहे हैं और नक्सली हमारे ही देश के लोग हैं, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। नक्सली हमारे ही देश के लोग हैं। ये आप लोगों ने सुना होगा सरकार के खिलाफ ये विद्रोह उन किसानों का था जो जमींदारों से के अत्याचार से परेशान थे शुरुआत में, और चीन के कम्युनिस्ट नेताओं से बड़े पसंद, बड़े उनके सपोर्टर थे, तो इसलिए आप देखते हैं उन्हें माओवाद भी कहते हैं। नक्सल शब्द, नक्सल शब्द की उत्पत्ति पश्चिम बंगाल के छोटे से गांव नक्सलबाड़ी से हुई थी और जहां भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के नेता चारू मजूमदार और कानू सन्याल ने उन्नीस सौ सड़सठ में सत्ता के विरुद्ध एक सशक्त आंदोलन किया था, वहीं से निकला था ये सब। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हालिया अमेरिका यात्रा पूरी दुनिया की निगाहें टिकी रही। यह दौरा दोनों देशों के संबंधों में नए आयाम गढ़ने वाला रहा है। एक समय भारत के रू, लिए रूस सबसे महत्वपूर्ण साथी के रूप में सामने आया था और इस बात में संदेह नहीं है कि रूस ने कुछ अहम मौकों पर भारत का साथ भी दिया और कहते हैं कि बड़ा भरोसेदार मित्र है आपका रूस, और अमेरिका को एक मतलबी दोस्त कहा जाता है। नए परिस्थितियां, अब परिस्थितियां बदल रही हैं। नई परिदृश्य में अमेरिका ने स्वयं को सबसे अग्रणी राष्ट्र के रूप में स्थापित किया है और साथ ही भारत के साथ संबंधों को गंभीरता से स्वीकारा भी है और ऐसे में भारत के लिए भी दोस्ती के इस रूप को स्वीकारना आवश्यक हो गया है। आज अमेरिका ज़्यादा प्रासंगिक सहयोगी के रूप में सामने आ रहा है और सीमा पर चीन की हरकतों, हिंद प्रशांत क्षेत्र में शांति स्थापित करने के मामले में भी अमेरिका अपेक्षाकृत अधिक गंभीर है और सामरिक पहलू के अतिरिक्त तकनीक व विकास की दृष्टि से भी यह दोस्ती महत्वपूर्ण है। और यह सर्वविदित तथ्य है कि अमेरिका ने तकनीक एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उल्लेखनीय विकास किया है। भारत भविष्य की विकास की जिस गाथा को लिखना चाहता है उसमें प्रौद्योगिकी की बड़ी भूमिका है और अमेरिका तकनीकी साझा करने का इच्छुक भी है। बदले परिदृश्य और पर विकास की आवश्यकताओं को देखते हुए भारत के लिए अमेरिका के साथ इस दोस्ती के फल फलाफल का विश्लेषण आज हम सभी के लिए बड़ा मुद्दा भी है। और आप देखते हैं कि चाइ-, चाइना को आगे बढ़ने से रोकना है तो अमेरिका भी जानता है कि बिना भारत की मदद के संभव नहीं है, तो इसलिए आप देख रहे हैं कि ज़्यादा महत्व दे रहा है। जटिल साथी से आवश्यक सहयोगी तक भारत और अमेरिका के संबंध कई बार कई उतार चढ़ाव से होकर गुजरे हैं। आज़ादी के बाद दोनों देशों के बीच संबंधों को स्वरूप देने के कुछ प्रयास हुए, लेकिन अपेक्षाकृत परिणाम नहीं निकला। भारत अपनी गुट निरपेक्ष नीति को लेकर सख्त था, यह अमेरिका को स्वीकार नहीं था। चार बार अमेरिका गए थे हमारे नेहरू साहब। देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू अपने कार्यकाल में चार बार अमेरिका गए। इनमें से तीन दौरे आधिकारिक थे और हर की उन यात्रा से कुछ विशेष परिणाम नहीं मिल पाया था। ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को नेहरू पहली बार वॉशिंगटन पहुंचे थे। नेहरू के अनुमान के विपरीत वहां अमेरिका अमेरिकियों ने उनका भव्य स्वागत किया। हालांकि दौर के दौरे के बाद अमेरिका ने गुट निरपेक्षता को लेकर भारत के दृढ़ रुख को लेकर निराशा जताई। और आप देखते हैं कि अमेरिका की अगर हम लोग बात करें तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए हमारा देश कब आज़ाद हुआ, 15 अगस्त 1947 को, और अमेरिका तो उन्नीस सत्रह सौ छिहत्तर के आसपास हो चुका था। 1956, 1960, 1961 में फिर नेहरू का अमेरिका जाना हुआ और इसमें भी कुछ सार्थक समझौते नहीं हो पाए। भारत अमेरिका के तत्कालीन राजदूत जॉन केनेथ गालब्रेथ ने लिखा था कि किसी शासन अध्यक्ष का सबसे पुराना दौरा बुरा दौरा। भारतीय पीएम से बात करना ऐसा था जैसे आप कुछ पकड़ना चाह रहे हैं लेकिन हाथ बढ़ाते हैं तो बस धुआं मिलता है। छह दशक में तय हुई लंबी दूरी, तब से अब तक दोनों देशों ने लंबी दूरी तय की है। वैश्विक परिस्थितियां बदल चुकी हैं। प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के समय हुआ परमाणु समझौता भारत अमेरिका संबंधों की कड़ी में अहम रहा है। बीते एक दशक में भारत ने अपनी छवि को जिस तरह से बदला है उससे परिस्थितियां और भी बदल गई हैं। भारत की छवि मजबूत हुई है और जिससे सभी राष्ट्रों से अपने खेमे में करने का प्रयास कर रहे हैं। रिश्तों में आई मजबूती, 2016 से भारत और अमेरिका ने चार रक्षा सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए। साथ ही दो दशक में अमेरिका से 21 अरब डॉलर के सैन्य उपकरण खरीदे गए। अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया ने के क्वाड समूह से जुड़ा है भारत। क्वाड में आप देखते हैं चार देश शामिल हैं, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया, भारत। और तकनीकी संबंधों संबंधों में मजबूती का बड़ा पहलू भी है इसमें। और आप देखिए अमेरिका को भारत की जरूरत क्या है। हिंद प्रशांत क्षेत्र की में चीन की दखल अमेरिका के लिए चिंता का कारण। दक्षिण चीन सागर में चीन की सक्रियता भी परेशानी करने वाली है। और इन परिस्थितियों में एशिया में चीन को जवाब देने में भारत से बेहतर साथी अमेरिका के लिए कोई अन्य नहीं हो सकता है। अमेरिका नेतृत्व इस बात को समझता है और कि मजबूत भारत की चीन ही चीन को चुनौती का जवाब देने में सक्षम है। हिंद प्रशांत क्षेत्र में बढ़ते संकट को लेकर अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान ने क्वाड का गठन किया, उसमें भारत को जोड़ा। इसके अलावा 140 करोड़ की आबादी वाला भारत एक बड़ा बाजार भी है। यह आर्थिक रूप से अमेरिका की स्थिरता में बड़ा सहयोगी बनने में सक्षम है। अमेरिका कोई एहसान नहीं कर रहा है, ये आप भी जानते हैं, वो तो अपना भी मतलब निकाल रहा है। इतिहास से सीख लेते हुए रखनी होगी भविष्य के नए संबंधों की नींव। और अमेरिका ने ही एक समय चीन को स्थापित किया था जिससे एशिया में भारत और सोवियत संघ को चुनौती दे सके। और अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान को मिला समर्थन भी ज्ञात तथ्य है। ऐसे में यदि अमेरिका उन दोनों देशों के साथ का साथ छोड़कर भारत पर अपनी निर्भरता और भारत से अपने संबंधों को बढ़ा रहा है तो यह कूटनीति सामरिक दोनों ही दृष्टि से भारत से भारत के लिए लाभ की स्थिति में। बस आवश्यकता है कि भारत किसी भी प्रकार से अपने हितों पर किसी तरह की आँच न आने दे। समझौतों से संबंधों की झलक। पीएम मोदी की हालिया दौरे में दोनों देशों के बीच विभिन्न क्षेत्रों में हुए समझौते दिख रहे हैं कि किस तरह संबंधों का नए युग प्रारंभ हुआ है। दोनों राष्ट्र नई इबादत लिखने को तैयार हैं। रक्षा क्षेत्र J H A L jet engine deal से भारत से को तेजस एम के टू और जनरेशन फाइव फाइटर जेट बनाने में सहयोग मिलेगा। तीन अरब डॉलर के एम क्यू नौ बी ड्रोन के लिए सौदा हुआ। चेन्नई, मुंबई, गोवा में अमेरिका नौसैन्य जहाज रिपेयर होगा। भारत में बोइंग सी सत्रह लॉजिस्टिक सपोर्ट दिया जाएगा। टेक्नोलॉजी में भारत में अमेरिका सेमीकंडक्टर कंपनियां संयंत्र लगाएगी। एल ए एम साठ हजार भारतीय इंजीनियरों को प्रशिक्षित करेगी। सौ भारतीय भाषाओं के लिए गूगल एआई सपोर्ट। भारत का परमाणु ऊर्जा विभाग अमेरिका के पार्टिकल एक्सेलरेटर में निवेश करेगा। भारतीय कंपनी स्टर लाइट साउथ कैरोलिना में फाइबर केबल मैन्युफैक्चरिंग करेगी। नागरिक सहयोग में दिख रहा प्रयास तो एच वन वीजा और एल वीजा नवीनीकरण के लिए नियमों में सरलता। बेंगलुरु और अहमदाबाद में अमेरिका दूतावास और सेटल और दो अन्य अमेरिकी शहरों में भारतीय दूतावास खोले जाएंगे। यूनिवर्सिटी ऑफ ह्यूस्टन में तमिल अध्ययन के लिए विभाग खोलेगा। वैश्विक मसले भारत अमेरिका ने डब्ल्यूटीओ से जुड़े छह विवाद भी सुलझाए। और आप देखिए इंडिया पैसिफिक ओशन इनिशिएटिव से जुड़ा अमेरिका। भारत में नवंबर में होगा पी ए पी ए सी का सम्मेलन। इंटरनेशनल एनर्जी अलायंस ने भारत का सहयोग करेगा अमेरिका। ऊर्जा एवं स्वास्थ्य में भारत की बी एस के कोलो कोलोरेडो में सोलर मैन्युफैक्चरिंग करेगी। भारत की जे एस डब्ल्यू ओहाओ में स्टील उत्पादन करेगी। दस हजार में मेड इन इंडिया इलेक्ट्रिक बसें अमेरिका लेगा। कैंसर डायबिटीज पैथोलॉजी के क्षेत्र में गठजोड़ नवीकरणीय ऊर्जा में निवेश करेगा। देख लीजिए। और कभी एशिया में अमेरिका ने ही चीन को ताकत दी थी, आज वही अमेरिका भारत के लिए पलकें बिछाए हुए हैं। सब समय बदलता है, आप देखते हैं, और समय ही तो बदला है। अमेरिका को भारत से तमाम साझेदारियां बढ़नी करनी चाहिए, किंतु ऐसा करते समय हमें अपने हितों को सर्वोच्च प्राथमिकता रखते हुए सतर्कता बरतनी होगी। इस बात में कोई संदेह नहीं कि नए नहीं है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते नौ वर्षों में ऐसे अद्भुत संतुलन और विवेक का परिचय कई बार दिया है। और आप देखेंगे कि क्या देखेंगे आप लोग कि आप लोगों को देखना भी चाहिए अमेरिका से हमें तो अपना एक तरह से काम निकालना चाहिए अधिकतर। देखिए अमेरिकी दौरे पर रहे हैं हमारे प्रधानमंत्री, तो उसी पर आप देखते हैं यहाँ भी कुछ एडिटोरियल है, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए। ये आपको प्रीलिम्स में मुख्य परीक्षा में जब आप भारत और अमेरिका के रिश्तों के बारे में कुछ लिखते हैं ना, तो यहाँ से आप लोगों को बहुत सारे पॉइंट मिल जाते हैं। इसीलिए कहता हूँ आप लोगों से कि पढ़ा करिएगा आर्टिकल एडिटोरियल, और जो महत्वपूर्ण एडिटोरियल अन्य न्यूज़पेपरों में रहते हैं उन्हें भी मैं फेसबुक पेज पर डाल देता हूँ, तो वहाँ से आप लोग पढ़ लिया करिएगा। उपलब्धियों में भर उपलब्धियों भरा रहा है अमेरिका दौरा हमारे प्रधानमंत्री साहब का। पिछले कुछ वर्षों के दौरान अमेरिका के साथ भारत के संबंध निरंतर प्रगाढ़ हुए हैं और इस दौरान वाणिज्य, रक्षा और प्रौद्योगिकी के स्तर पर दोनों देशों में व्यापक सहयोग बढ़ा है। अपने पहले कार्यकाल से ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में ही कि द्विपक्षीय रिश्तों को संवारने में महत्वपूर्ण भूमिका रही है। हाल में प्रधानमंत्री मोदी की राजकीय अमेरिकी यात्रा के दौरान द्विपक्षीय संबंधों में यह नई ऊंचाइयाँ प्रत्यक्ष रूप से नजर आई हैं और इसमें वे कड़ियाँ स्पष्ट रूप से दिखी जो दोनों देशों के लोगों को बहुत मजबूती से जोड़ती हैं। और प्रधानमंत्री मोदी के लिए राष्ट्रपति बाइडन द्वारा दिए गए राजकीय भोज और अमेरिकी संसद को दूसरी बार संबोधित करने के अवसर ने इस दौर को, दौरे को यादगार एवं ऐतिहासिक बना दिया है। ऐसा मौका केवल अमेरिका के बेहद निकट सहयोगी मित्रों को मिलता है। कुछ साझा वैश्विक चिंताओं और चीन के बढ़ते प्रभाव को लेकर दोनों देशों की संवेदनशीलता ने भारत अमेरिका रिश्तों को नया आयाम दिया है। दोनों देशों ने वाणिज्य और रक्षा उपकरणों समेत कई क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाया है। अमेरिका भी भारत के साथ रिश्तों को रणनीतिक एवं सकारात्मक निहितार्थों के नजरिए से देखता है। और भारतवंशियों को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने दो दो देशों के बीच बढ़ती साझेदारी से जुड़ी उम्मीदों को व्यक्त व्यक्त किया है। उन्होंने रेखांकित किया है कि दोनों देश 21वीं सदी को बेहतर बनाने के लिए प्रयासरत हैं और इसी दिशा में प्रधानमंत्री का यह दौरा कई उपलब्धियों से भरा रहा है, जिसमें रक्षा, वाणिज्य और रणनीतिक तकनीकी सहयोग के मुद्दों पर व्यापक सहमति बनी है। और इसी दौरान दिग्गज अमेरिकी चिप निर्माता का माइक्रोफोन माइक्रोक्रॉन ने भारत में निवेश और अपनी प्रस्तावित गतिविधियों का ऐलान किया है। यह अमेरिका और भारत के बीच परस्पर नवाचार और आर्थिक गठजोड़ के भविष्य का संकेत करता है। और प्रधानमंत्री मोदी के दौरे की उपलब्धियों की चर्चा करें तो इस दौरान रक्षा तकनीक और निवेश के स्तर पर बहुत सकारात्मक संकेत मिले हैं। सबसे पहले रक्षा की बात करें तो हालिया रुझानों से यह स्पष्ट होता जा रहा है कि भारत की आधुनिक रक्षा जरूरतों की पूर्ति के लिए रूस पर निर्भरता उचित नहीं है। ऐसे में अमेरिका के साथ रक्षा साझेदारी बिल्कुल सही समय पर आगे बढ़ रही है और इससे भारत की सैन्य शक्ति में बढ़ोतरी होने के साथ ही दोनों देशों के बीच सामरिक गठजोड़ भी मजबूत होगा। प्रधानमंत्री की यात्रा के दौरान अत्याधुनिक ड्रोन्स की खरीद का एक महत्वपूर्ण समझौता भी हुआ है और इससे सेना, नौसेना, वायुसेना की निगरानी एवं मारक क्षमताओं में जबरदस्त बढ़ोतरी होगी। और आप देखते हैं कि लड़ाकू लड़ाकू विमानों के इंजन बनाने के लिए अमेरिकी दिग्गज जेई और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के बीच हुआ समझौता भी बड़े महत्व का है और इससे भारत की सामरिक आपूर्ति श्रृंखला में बड़ा बदलाव आएगा, जो रक्षा उपकरणों की आपूर्ति के रूप में मूल रूप से रूस पर निर्भर रही है और इससे आपूर्ति श्रृंखला का विविधीकरण भी होगा। तकनीकी मोर्चों पर उपलब्धियों की बात करें तो भारत और अमेरिका रक्षा, अंतरिक्ष और ऊर्जा जैसे कई क्षेत्रों में तकनीकी सहयोग, सह विकास और सह उत्पादन के अवसर तलाशने की दिशा में आगे बढ़े हैं। भारत ने अंतरिक्ष अन्वेषण से जुड़े आर्टेमिस अनुबंध को लेकर सहमति जताई और मानव अभियान के लिए भी नासा के साथ साझेदारी की है। नासा अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है। अमेरिकी कंपनी कंपनी भारत में विविधि विविधीकृत सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम स्थापित करने के लिए भी तैयार हुई है। खनिज सुरक्षा साझेदारी में भारत को जोड़ने के लिए भी, जोड़ने पर भी अमेरिका ने अपना समर्थन जताया है। साथ ही एडवांस कंप्यूटिंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई और क्वांटम इंफॉर्मेशन साइंस को लेकर भारत और अमेरिका ने संयुक्त रूप से काम करने के लिए एक ढांचा भी स्थापित किया है। पूंजी निवेश इस समय भारत की एक बड़ी आवश्यकता है, तो उसकी आपूर्ति के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने प्रमुख अमेरिकी उद्यमियों से इस मुद्दे पर आवश्यक आवश्यक मंत्रणा की है। और प्रधानमंत्री के इस दौरे ने अमेरिका निवेशकों के बीच भरोसे और नीतियों को लेकर आश्वासन भरा ऐसा परिवेश बनाया है जिसके परिणाम स्वरूप कई कंपनियां भारत में निवेश करने और अपने निवेश को बढ़ाने के लिए तत्पर हुई हैं। मिसाल के तौर पर गूगल ने डिजिटाइजेशन फंड के लिए 10 अरब डॉलर के निवेश की प्रतिबद्धता जताई है। और इसी तरह आप देखिए अमेजॉन ने 26 अरब डॉलर के निवेश से बड़े पैमाने पर रोजगार सृजन की बात कही है। आने वाले समय में आप देखेंगे अमेरिका से भारत में होने वाले प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई में भारी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। और ऐसे में यह कहना अनुचित नहीं होगा कि प्रधानमंत्री के इस दौरे ने दोनों देशों के बीच आर्थिक साझेदारी को नया क्षितिज प्रदान किया है, क्षितिज प्रदान करने में अहम भूमिका निभाई है। अमेरिका प्रवास को लेकर भारतीयों को पेश आने वाली मुश्किलों का हल भी प्रधानमंत्री मोदी के दौरे पर निकला है। इसके अंतर्गत अमेरिका में कार्यरत भारतीय पेशेवरों को अपना एच वन वीजा नवीनीकरण के लिए भारत आना जरूरी नहीं रह जाएगा और यह वास्तव में एक बड़ी बड़ी राहत है। इसके अतिरिक्त वीजा प्रक्रिया को और अधिक सुगम बनाने के लिए अमेरिका बेंगलोर व अहमदाबाद में नए काउंसलेट स्थापित करने की योजना बना रहा है। वहीं भारत भी इस बार सिएटल के अतिरिक्त दो अन्य अमेरिकी शहरों काउंसलेट स्थापित करने पर विचार कर रहा है। यह कहना गलत नहीं होगा कि ऐसे एक ऐसे दौर में जब भारत तेज आर्थिक वृद्धि के पथ पर अग्रसर है, तब प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व और उनकी रणनीतिक अंतर्राष्ट्रीय सक्रियता ने वैश्विक स्तर पर भारत के कद को बढ़ाया। यह प्रगति भारत को एक ऐसे जीवंत व गतिशील लोकतंत्र के रूप में स्थापित करती है जो वैश्विक विमर्शों को आगे बढ़ाने, साझा चुनौतियों से निपटने और वैश्विक ढांचे के भविष्य को आकार देने में सक्षम है। ये किसने लिखा है आर्टिकल? देवरा प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के प्रमुख हैं और सेना परिषद में अपर निजी सचिव अनुसंधान है। देखिए इन्हें आप लोग स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे दोनों लोगों को। लिव इन रिलेशन की स्वतंत्रता का सच, जब आप देखते हैं कि लिव इन वाले भी उन्हें अपेक्षाओं और दायित्वों की दुहाई देते हैं जो विवाह का आधार है, तो फिर ऐसे रिश्तों का क्या तो। ये आप देखते हैं कि पश्चिमी देशों में हुआ करता था, ये सब दूसरे देशों में, हमारे यहाँ इस तरह के मैटर नहीं थे। और आप देखते हैं कि इस तरह के मामले भी आ रहे हैं और बहुत सारी दुर्घटनाएं भी हो रही हैं। तो मेरा ऐसा मानना है, देखिए जहां तक कि बड़ा सोच समझ लिया करिएगा इस तरह के कोई फैसले लेते हैं आप लोग, क्योंकि बाद में पछताने से अच्छा है कि पहले सोच लिया जाए। हाल में केरल के हाईकोर्ट ने कहा है कि कानून लिव इन रिलेशन यानी कि सहजीवन को शादी के रूप में मान्यता नहीं देता है। लिव इन रिलेशन का मतलब शादी नहीं होता है, ना ही इसमें तलाक की मांग की जा सकती है। यह टिप्पणी कोर्ट ने सहजीवन में रहने वाली याचिकाकर्ताओं युगल के तलाक के आवेदन पर दी है। अब आप देखिए, आप दोनों की शादी नहीं हुई तो तलाक क्या लेंगे?
और एक कड़वी सच्चाई लगेगी इन्हें गांव में आप देखते हैं कि अगर देहात में जाए ना तो अवैध जो संबंध कहते हैं ना उसी को लिव इन रिलेशन इंग्लिश में कह दिए जाते हैं। और बहुत सारे संबंध आप देखते होंगे कि जो शब्द आप लोग इंग्लिश में बड़े अच्छे सुनने में अच्छे लगते हैं, उन्हें हिंदी अगर रूपांतरण किया जाए तो बड़े आप देखते हैं खराब लगते हैं। और जस्टिस ए मोहम्मद मुश्ताक और सोफी थॉमस की खंडपीठ ने यह भी कहा है कि विवाह एक सामाजिक संस्था है जिसे कानून से मान्यता प्राप्त है। और आप देखते हैं कि यह समाज में सामाजिक और नैतिक आदर्शों को दर्शाता है। न्यायालय की यह टिप्पणी स्पष्ट करती है कि तथाकथित आधुनिकता के तमाम दावों के बीच इस तथ्य को नकारा नहीं जा सकता है कि विवाह आज भी सामाजिक और नैतिक आदर्शों को स्थापित करने वाली संस्था के रूप में जीवंत है। और उल्लेखनीय है कि शीर्ष न्यायालय ने 8 अप्रैल 2015 को धन्नूलाल और अन्य बनाम गणेश राय और अन्य मामले के में कहा था कि कानून लिव इन रिलेशन को स्वीकारता तो है परंतु उचित नहीं मानता। अब आप देखिए, आपकी आज़ादी है, आपको अधिकार मिले हैं, आप रहिए किसी के साथ भी, लेकिन सही नहीं है, उचित नहीं है, ये नहीं कहा सुप्रीम कोर्ट ने। और सुप्रीम कोर्ट यानी कि सर्वोच्च न्यायालय की बात हो रही है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत आप देखेंगे जिसकी स्थापना की गई 28 जनवरी 1950 में स्थापना की गई थी। और जो आप देखते हैं उसमें न्यायाधीश रहते हैं, उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। उचित अनुचित के अंतर को त्याग चुकी वर्तमान युवा पीढ़ी के शब्दकोश में यकीनन सामाजिक संस्था, सामाजिक एवं नैतिक आदर्श जैसे शब्द ढूंढने से भी नहीं मिलेंगे। क्षण भर को इसे स्वीकार कर भी लिया जाए तो स्वायत्तता के तर्क के आधार पर समाज को परोसी जाने वाली लिव इन रिलेशनशिप स्वयं उनके गले की हड्डी बनती दिखाई देती है। और अमूमन युवा पीढ़ी विवाह को एक बंधन के रूप में देखती है, जहां आपसी मतभेद की स्थिति में जोड़ों को विवाह विच्छेद के लिए न्यायालय के चक्कर लगाने पड़ते हैं और एक जटिल प्रक्रिया से गुजरना होता है। इन्हीं झंझावातों से झंझावातों से ये मुक्ति पाने का उनके लिए सहज मार्ग सहजीवन है, जहां अलग होने के चाहे जब चाहे मुक्ति के द्वार खोले जा सकते हैं। परंतु क्या वाकई ऐसा होता है? चाहे सत्य को कितना भी अस्वीकार किया जाए, परंतु वास्तविकता यह है कि सहजीवन में साथ रहने वाले युगल भी एक दूसरे के साथ तभी रह पाते हैं जब उनमें प्रेम हो। प्रेम से उपजा रिश्ता जब एक छत के नीचे साथ रहकर संबंधों का निर्वहन करता है तो उसके साथ दायित्व, अपेक्षाएं और अंतर्विरोध भी जन्म लेते हैं। कई बार ये अंतर्विरोध उस सीमा तक बढ़ जाते हैं कि अलग होने की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। तब एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप मर्यादाओं की हर सीमा को भंग कर देते हैं। अदालतों में ऐसे भी कई मामले हैं कि जहां सहजीवन रिश्तों का समाप्ति के बाद पुरुष साथी पर दुष्कर्म के आरोप भी लगाए गए, जो कि व्यक्तिगत स्वायत्तता का ढिंढोरा पीटने वाले युवाओं को कहीं का नहीं छोड़ते हैं। यह सोचना मूर्खता होगी कि चूंकि विवाह में दंपति की कुछ प्रतिबद्धताएं होती हैं, इसलिए इस बंधन से मुक्ति का सहज सरल मार्ग सहजीवन है। क्या सहजीवन में रहने वाले युगल भावहीन, दायित्वहीन और पूर्णता स्वच्छंद प्रवृत्ति के होते हैं? यह प्रश्न इसलिए है कि अगर यह सत्य होता कि सहजीवन में रहने वाले युगल ठीक उसी तरह तमाम अदालतों के चक्कर नहीं लगा रहे होते जैसे कि वैधानिक रूप से संबंधों में बंधे दंपत्ति। यह समझना जरूरी है कि चाहे वैवाहिक संबंध हो या अथवा सहजीवन, इसमें रहने वाले युगल सामान्य मनुष्य ही होते हैं। ऐसा नहीं कि सहजीवन में प्रवेश करते ही युगल मशीनी मानव के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं और उनमें भी वही तनाव, अपेक्षाएं और मनमुटाव उत्पन्न होते हैं जैसा कि विवाहित दंपत्ति में। फिर ऐसा फिर ऐसा क्या है कि सहजीवन में रहने वाले युवाओं युवाओं की बाढ़ सी आ गई है। इसका स्पष्ट उत्तर स्वयं उत्तर स्वयं को तथाकथित रूप से आधुनिक सिद्ध करने का प्रयास है। छद्म आधुनिकता आरंभ में स्वयं को मुक्त मुक्त एवं भीड़ से अलग सिद्ध करने का प्रथम पायदान दिखाई देती है, परंतु अंतगतवा यह सहजीवन में रहने वाले जोड़ों को इस तरह फंसा लेती है कि जहां से बाहर निकलने का कोई रास्ता दिखाई नहीं देता है। अगर ऐसा नहीं होता तो अदालतों में सहजीवन में रहने वाले जोड़ों के मामले में एक लंबी फेहरिस्त नहीं होती। नवंबर 2021 में मद्रास हाईकोर्ट में आए कले सेल्विन बनाम बी भी जोसेफ बेबी का मामला सामने आया था। तब जस्टिस एस वैद्यनाथन और विजय कुमार की खंडपीठ ने कहा थी कि लंबे समय तक साथ रहने से पक्षकारों के पारिवारिक न्यायालय के समक्ष वैवाहिक विवाद उठाने की कोई कानूनी अधिकार तब तक नहीं मिल सकता जब तक कि उनका विवाह कानून के अनुसार ना हुआ हो। सहजीवन में रहते हुए न्यायालय से विवाह संबंधी अधिकारों की अपील करना हास्यास्पद अवश्य प्रतीत होता है, परंतु गंभीरता से विचार किया जाए तो ऐसे युगल स्वयं अपनी स्थिति को लेकर भ्रमित हैं। एक ओर वे विवाह की परंपरागत पद्धति को इसलिए नकार रहे हैं कि उनके लिए विवाह पुरातन और घिसी पिटी परंपरा है। वहीं दूसरी ओर वे पश्चिमी पश्चिम से आयातित सहजीवन की परंपरा में उन्हीं अपेक्षाओं की दायित्व की दुहाई देते हैं, दिखाई देते हैं जो कि विवाह का आधार है। और सहजीवन की ओर प्रवृत्त होने वाले युवाओं में से कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने अपनी किशोरावस्था में अपने अभिभावक के अलगाव का दंश दंश झेला, परंतु यह समझना आवश्यक हो जाता है कि कुछ वैवाहिक संबंधों की असफलता विवाह संस्था की असफलता नहीं, ना ही सहजीवन की स्वायत्तता उसकी सफलता का आश्वासन है। एक महत्वपूर्ण तत्व जो सर्वाधिक विचारणीय है वह यह है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता या स्वायत्तता की पैरवी तक तब तक उचित है जब तक प्रश्न स्वयं का हो। इस सत्य को कदापि भुलाया नहीं जा सकता है कि सहजीवन से उत्पन्न संतानें असुरक्षित भविष्य के साथ ही साथ समाज में असमान चुनौतियों का सामना करने के लिए भी विवश होती हैं। ये लेखिका हैं, समाजशास्त्र की प्रोफेसर हैं, इनका नाम है डॉक्टर ऋतु सारस्वत। इनके द्वारा आप देखते हैं कि ये लिखा गया है। मैं आप लोगों से बोल रहा हूँ कि इस तरह के आर्टिकलों को बड़े ध्यान से पढ़ा करिएगा और अपने आसपास आपके चाहे भाई बहन हो, आप उन्हें समझाया करिएगा। आपने देखा है कि अभी एक लड़की की जो जिस तरह से टुकड़े किए गए थे, आप लोगों ने देखा होगा, उसके पिता ने रोका था उसे, लेकिन उसने क्या कहा था कि मैं तो खुद कमाने लगी हूँ, मैं जिसके साथ रह सकती हूँ, रहना चाहूँ रह सकती हूँ। बाद में आप देखिए क्या असर हुआ। तो ये आप लोग देखिए कि दो दिन रिलेशन में रहना, दस दिन रिलेशन में रहना अलग बात होती है, पूरी जिंदगी किसी के एक के साथ बिताना ये अलग बात होती है। और खासकर लड़कियां ध्यान रखा करिएगा, आप अगर अपने काम पर घमंड कर रही हैं, गर्व कर रही हैं अपने कर्मों पर, आप देखें अपनी मेहनत पर, अपने पसीने से जो बनाई हुई मेहनत, तो मुझे लगता है कि वो अच्छी बात है।
और अपने अपने जो आप देखते हैं कि दूसरा आपकी तारीफ कर रहा है तो उसके चेहरे को देखा करिए, लालच टपकता है। ध्यान दिया करिए, बाद में पछताना पड़ता है। और आप देखिए इन सात दिनों में मैं देखता हूँ, हर सात दिनों में आप लोगों से जुड़ता हूँ, ऐसे कम से कम 25 से 30 केस देखता हूँ, पढ़ता हूँ, लोग मुझे मैसेज करते हैं जो परेशान है अपनी ज़िंदगी में, पहले उन्होंने कदम उठा लिया, अब रो रहे हैं। तो ध्यान दिया करिएगा, मैं कहता हूं कि जब तक आप बेहतर नहीं हो जाते हैं, सबसे बेहतर नहीं हो जाते हैं, अपने आप को बेहतर नहीं समझ ले लगते हैं, तब तक किसी को एक मिनट भी अपना समय मत दीजिए। आप देखिए, वरना छोड़ देते हैं आपको। अभी आपने देखा है उत्तर प्रदेश की मैडम का हाल। अब आप देखिए, पति ने उन्हें पढ़ाया, उन्होंने छोड़ दिया। देखिए, बेहतर की तलाश में उन्होंने छोड़ दिया। तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति है। विचार शक्ति, जीवन में विचारों का बहुत महत्व है। वस्तुतः जीवन, विचार जीवन का आधार होते हैं। हमारे विचार ही हमारे व्यक्तित्व के निर्धारक भी बनते हैं। चलिए, ये भी आप लोग देख लिया करिएगा, अच्छा कॉलम लिखा जाता है। ये आप देखेंगे कि एक और ट्रेन दुर्घटनाएं जो हो रही है उसी को लेकर बात हो रही है। वाहनों की रखरखाव, प्रदेश में दस वर्ष अधिक पुराने वाहन को फिटनेस के बाद ही चलाने की अनुमति देने का नियम हर दृष्टि से उचित है और पूरे देश में कई लोग कह रहे हैं कि ये लागू होना चाहिए। अपेक्षाएं बढ़ती तकनीकी, विश्व के अमीर व्यक्तियों में मृत्यु के पार बाद पुनः जीवित होने की चाहत बढ़ती जा रही है। अमेरिका, रूस, जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में सैकड़ों व्यक्तियों के मृत शरीर पुनर्जीवन पाने की आशा को लेकर सुरक्षित रखे हुए हैं। मृत शरीर को दोबारा जीवित होने की उम्मीद पर सुरक्षित रखे जाने की यह व्यवस्था क्रायोनिक्स फैसिलिटी कहलाती है। इसके अंतर्गत मृत शरीर को स्टील के विशेष बॉक्सों बक्सों में 200 डिग्री ऋणात्मक तापमान में रखा जाता है। इस बॉक्सों में नाइट्रोजन भरी जाती है। अमेरिका के एरिजोना में स्थित क्रायोनिक्स कंपनी एल्कोन में 205 शव सुरक्षित रखे गए हैं, जबकि 1417 लोगों ने अपना शव सुरक्षित रखने के लिए आवेदन किया है। अन्य देशों में भी विभिन्न व्यक्तियों के शव अथवा दिमाग सुरक्षित रखा गया है। यह विज्ञान एवं तकनीकी सीमाओं की बात की जाए तो संभवतः एकमात्र कार्य जिसमें अभी तक सफलता नहीं मिल पा सकी है वह है मृत शरीर का जीवित कर पाना। यद्यपि अलग अलग सिद्धांतों मतों के द्वारा जीवन एवं मृत्यु की व्याख्या की जाती, किंतु फिर भी वैज्ञानिक आधार पर यह अभी एक रहस्य ही है कि शरीर में जीवन का मूल स्रोत क्या है एवं मृत्यु का मूल कारण क्या है। निसंदेह आज तकनीकी समय के साथ विकास की नई नई प्रतिमान स्थापित करते जा रही। Artificial intelligence, nano technology, robotics आदि रूपों में शोध अन्वेषण की निरंतर गति गतिमान धारा ने ही मनुष्य के मन में आशा की है किरण जगाई है। शायद कभी भविष्य में मृत्यु के उपरांत शरीर को पुनर्जीवन जीवन देना संभव हो पाए और इसी उम्मीद पर सैकड़ों सब सुरक्षित रखे हुए हैं और ना जाने कब तक रखे रहेंगे। यदि मैं शरीर को पुनर्जीवित कर देने की सफल टेक्नोलॉजी अस्तित्व में आ गई हो गई तो उस स्थिति में तमाम चुनौतियां हमारे रास्ते में खड़ी होंगी। कल्पना करें कि यदि कोई व्यक्ति मृत्यु के सौ वर्षों के उपरांत जीवित हो पाता है तो उस समय उसके नवीन जीवन का उद्देश्य क्या होगा। उस समय के परिवेश के साथ तालमेल बैठा पाने उसके लिए निश्चित ही एक दुष्कर कार्य होगा। एक अन्य बात यह है कि क्या जीवित होने के बाद व्यक्ति की स्मृति पुनः सक्रिय की जा सकेगी। दुर्भाग्यवश यदि ऐसा ना हो सका तो जीवित व्यक्ति पूर्णतः एक नए जीव के समान होगा जिससे अपना जीवन शून्य से शुरू करना है और अपनी पुरानी उपलब्धियों को वह भूल चुका होगा। ऐसी दशा में मृत शरीर का पुनर्जीवित होना पूर्णता या अर्थहीन सिद्ध होगा। इन्हीं उम्मीदों और आशंकाओं के बीच उचित संतुलन स्थापित करके ही टेक्नोलॉजी का लाभ उठाया जा सकता है। सोचिए आप लोग। और आप देखिए, आप लोगों ने भगवान के बारे में सुना होगा कि भगवान से ये ये वरदान मानता था कि मैं अमर हो जाऊं, तो भगवान नहीं देते थे। भगवान कहते थे कि हमें भी मरना पड़ता है अगर हम जन्म लेते हैं इंसान का। तो यही सफलता नहीं मिल रही, वरना आप देखते हैं कि सब सफलता मिल रही है। ये छोटे छोटे कॉलम रहते हैं, ये ध्यान दिया करिएगा। नशे की समस्या से मुक्ति आवश्यक है। एक कल्याणकारी राज्य की जिम्मेदारी होती है कि वह अपने नागरिकों को शारीरिक मानसिक रूप से स्वस्थ रखे। एक स्वस्थ एवं समृद्ध राष्ट्र के निर्माण के लिए उसके नागरिकों का स्वस्थ होना आवश्यक है, लेकिन यह तभी संभव है जब राज्य अपने नागरिकों को उचित स्वास्थ्य उपलब्ध कराने के लिए नशे की समस्या पर लगाम लगाम कसेगा। यह किसी से छिपा नहीं कि बिगड़ते स्वास्थ्य के लिए एक बड़ी हद तक मादक पदार्थों का सेवन जिम्मेदार है, जिससे देश में हर वर्ष लाखों लोगों की मौत हो रही है। ये महत्वपूर्ण समाज की भूमिका देख लिया करिएगा। नशा तो आप देखिए हर जगह फैलता जा रहा है। एक लेखन के, लेखक मन की के मन की बात एक खरी खरी तंज कसा जाता है। मतांतरण के मुद्दे पर सवार भाजपा धर्म परिवर्तन के। पृथ्वी की तस्वीर बगाड़ता प्रदूषण, धरती के निरंतर बढ़ते तापमान से प्राकृतिक आपदाएं नियमित अंतराल पर विकराल रूप ले रही हैं। इससे एक बड़ी आबादी पर अस्तित्व का संकट और गहराता जा रहा है। जलवायु परिवर्तन आप देखिए सब लोग इससे प्रभावित हो रहे हैं, चाहे वो गरीब हो अमीर हो। 2000 के दो तिहाई से ज़्यादा नोट बैंकों में वापस आए। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा कि 2000 रुपए के नोट वापस लेने का अर्थव्यवस्था पर नहीं पड़ेगा कोई प्रतिकूल प्रभाव। और तीन दशमलव बासठ लाख करोड़ रुपए के बीस हजार कितना दो हजार रुपये की नोट पिछलन में थी मार्च 2023 में। दो दशमलव इकतालीस लाख करोड़ रुपए से अधिक के नोट अब तक वापस आ चुके हैं। ये आप देखिए RBI reserve bank of in reserve bank India की बात हो रही है, एक अप्रैल 1935 में स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को। 50 से अधिक लोकप्रिय यूट्यूबर्स से मिले गोयल, वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल। सोचिए। ए आसियाना हाउसिंग की बिक्री बुकिंग दोगुना दोगुना बढ़ी। ये आप देखते हैं कि एफ ई एल पर बारह हजार दो सौ पैंसठ करोड़ रुपए के कर्ज दावे स्वीकृत किए गए। एक छह कंपनियों का पूंजीकरण एक लाख करोड़ रुपए घटा और 408 इंफ्रा परियोजनाओं की लागत 480 करोड़ रुपए बढ़ी। और आप देखिए अमेरिका में फिर चमकेगा भारतीय स्टील। अदानी समूह का कर पूर्व लाभ नब्बे हजार करोड़ रुपए का होने का अनुमान है। बजटीय पूंजीगत खर्चों में बिहार, कर्नाटक समेत चार राज्य अव्वल दिखाई दे रहे हैं। आंध्र प्रदेश का सबसे खराब प्रदर्शन, लक्ष्य का मात्र तेईस प्रतिशत ही खर्च। मध्य प्रदेश, झारखंड लक्ष्य का अंठानवे प्रतिशत खर्च करने में सफल रहे हैं। कोविड वैक्सीन की खरीद को लेकर भारतीय और विदेशी कंपनियों के नियम समान है, मांडविया हमारे स्वास्थ्य मंत्री साहब कह रहे हैं। तो ये भी आप लोग देखेंगे।
पाकिस्तान की संसद ने दी संशोधित बजट को मंजूरी, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की शर्तें पूरा करने के लिए उठाए कदम। ये आप लोग बताइए, देखिए चौदह दशमलव अड़तालीस लाख करोड़ रुपए के बजट को मंजूरी दी गई है। पाकिस्तान हमारा पड़ोसी है, उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमारा हिस्सा था। आईएमएफ के बारे में एक सामान्य जानकारी लिखी, कई बार हम लोग बात कर चुके हैं इसके बारे में। पाक सांसदों की नीलम सीमा अधिकतम पाँच वर्ष करने से जुड़ा बिल पास हुआ है। मोदी सरकार की मदद से श्रीलंका ने सुलझाई कई समस्याएं, राजपक्षे साहब करें। आपने देखा है आर्थिक संकट से गुजर रहा था ये श्रीलंका है। पाक जल डमरू मन्नार की खाड़ी आप लोगों को देखने को मिलेगी भारत और इसके बीच। और चीन हिंद महासागर में बढ़ा रहा है गतिविधि, भारत ध्यान दे, ये आप लोग देखेंगे। यहाँ आप देखिए हिंद महासागर जो लगा हुआ है ये भी आप देखेंगे। ये नेपाल में के पशुपति नाथ मंदिर में सौ किलो बजनी आभूषण में से दस किलो सोना गायब, देखिए ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये शंकर महादेवन को ब्रिटेन में डॉक्टरेट की उपाधि, अवार्ड विजेता गायक संगीतकार शंकर महादेवन को बात हो रही है। इंग्लैंड में बर्मिंघम सिटी यूनिवर्सिटी से डॉक्टर की डॉक्टरेट की उपाधि मिली है इन्हें। ये आप देखेंगे कि अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के बाहर प्रदर्शन, गर्भपात अधिकार कार्यकर्ताओं ने रो बना महिला स्वास्थ्य संगठन मामले में अदालत के फैसले की पहली बार वर्षगांठ पर अमेरिका सुप्रीम कोर्ट के बाहर प्रदर्शन किया है। अमेरिका सुप्रीम कोर्ट ने गर्भपात के संवैधानिक अधिकार वाले पुराने कानून को खत्म कर दिया। कोर्ट ने उन्नीस सौ तिहत्तर के उस ऐतिहासिक फैसले को पलट दिया जिसमें महिलाओं को गर्भपात का संवैधानिक अधिकार दिया गया था। दरअसल अमेरिका में रो बनाम मैं रो बनाम केस बेड केस के बाद पूरे देश में गर्भपात को नियम के साथ वैध कर दिया गया है। ये आप देखते हैं कि आपका खेल का क्षेत्र है, इसका भी एक ओवरव्यू आप लोग ले लिया करिएगा। नोवाक को पछाड़ कर शीर्ष पर पहुंचे अलकराज, क्वींस क्लब के फाइनल में डी मिनोर को हराया। स्पेन के खिलाड़ी ने ग्रास कोर्ट पर जीती पहली ट्रॉफी है, आप देखेंगे। पांचवी टूर ट्रॉफी अल्कराज के सत्य में अपने नाम की है। सत्रहवें सक्रिय खिलाड़ी बने हैं कार्लोस। वनडे विश्व कप का कार्यक्रम मंगलवार को होगा घोषित, आप देखेंगे। भारत में इस साल के अंत में होना है ना। हॉकी इंडिया ने पुरुष कोर समूह की घोषणा की है। एक गनीमत दरसा ने एशियाई खेलों में टीम में जगह बनाई है। निशानेबाज विश्व कप की स्कीट स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय गनीमत सिखो और दर्शा राठौर ने अजर को अजरबैजान में होने वाले I S S F विश्व चैंपियनशिप आगामी एशियाई खेलों के लिए निशानेबाजी टीम में शामिल किया गया है। भानवाला श्री कार्तिक जीते अन, अनीसा अनीस भानवाला श्री कार्तिक सावरी राज निश्चित निश्चल राष्ट्रीय चयन ट्रायल्स पाँच और छह ग्रुप में राइफल पिस्टल निशानेबाजी में पहले विजेताओं में शामिल रहे हैं।
ए दीक्षा डागर बनी चैंपियन। भारतीय महिला गोल्फर दीक्षा डागर ने चेक लेडीज ओपन के तीसरे और आखिरी दौर में रविवार को यहाँ उनहत्तर का कार्ड खेलकर चार शॉट के बड़े इस अंतर से ट्रॉफी अपने नाम किया है। मैसी राष्ट्रीय टीम से ले सकते हैं ब्रेक। मैसी देख लीजिए, अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी। स्पेशल ओलंपिक में भारत ने जीते अब तक एक सौ सत्तावन पदक। ये आप देखिए प्रेम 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 हर जगह आ रहा है। मैं आप लोगों से बार बार इसीलिए गुजारिश करता हूं कि आप लोग अगर इस तरह के उल्ट कदम उठाना चाहते हैं तो जब तक अगर आप लोग सक्सेस नहीं हुए हैं तब तक तो मुझे लगता है इस किसी भी हालत में इस तरह के कदम नहीं उठाना चाहिए आपको। अगर आप सक्सेस हो चुके हैं, मैच्योरिटी आ चुकी है और फैसला आप लोग ले सकते हैं, समझदार हैं आप लोग, तो ज़रूर आप लोग फिर मुझे लगता है कि आपका परिवार भी आपको नहीं रोकेगा और आपको आपकी मर्जी से मर्जी ज़रूर पूछेगा, मुझे लगता है वो लड़का हो लड़की हो। तो इसलिए ज़रूर आप लोग पहले सक्सेस हो जाइए, फिर आप लोग ये सब करिए। कड़ी मेहनत पक्का इरादा, और कड़ी मेहनत पक्का इरादा, सही समय का सही उपयोग कर रहे हैं तो आप सफल ज़रूर होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये जनवरी में आप देखिए रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के समारोह में एयरपोर्ट का भी लोकार्पण करेंगे हमारे प्रधानमंत्री साहब। विदेश यात्रा मौलिक अधिकार असाधारण परिस्थिति में हो सकती है कटौती, हाईकोर्ट का राय। ये आप देखिए 135 करोड़ रुपए के bank धोखाधड़ी के आरोपित को मिली विदेश यात्रा की अनुमति, सबूतों से छेड़छाड़ व गवाहों को प्रभावित नहीं करने का दिया निर्देश। ये आप लोग देखिए यहाँ भी जनरल नॉलेज के लिए मिल जाते हैं पॉइंट, परीक्षा के पॉइंट व्यू से भी कुछ पॉइंट मिलते हैं। ये दांतों की सफाई के लिए चीन ने कराया गया टूथ ब्रश का पेटेंट। उन्नीस चौदह सौ अंठानवे में आज ही चीन में दांत साफ करने के लिए ब्रश का पेटेंट कराया गया था। मिंग वंश के सम्राट होंग जी ने यह पेटेंट कराया था। इसमें सुअर के मोटे बाल का ब्रश बनाया गया था और इन्हें हड्डी या बांस के हैंडल से जोड़ा जाता था। आधुनिक टूथब्रश का डिजाइन इसी से प्रेरित है। अमेरिका में लगाया गया चेचक से बचाव के लिए पहला टीका, और जिससे आप लोग माता कह देते हैं, छोटी माता बड़ी माता, उसी को चेचक कहते हैं। 1721 में आज ही अमेरिका के बॉस्टन में डॉक्टर जबडील वाई वाइलस्टन ने चेचक के बचाव के लिए अपने तेरह वर्षीय बेटे को पहला टीका लगाया था। उस समय चेचक महामारी के रूप में फैल रहा था। यह टीका पूरी तरह से कारगर नहीं था। चेचक के कार, कारगर टीके की खोज ब्रिटिश डॉक्टर एडवर्ड जेनर ने सत्रह सौ छियानवे में की थी। महिलाओं की शिक्षा के पक्ष में रहे महाराजी महाराजा जीवाजी राव। सिंधिया रियासत के आखिरी महाराजा जीवाजी राव सिंधिया का जन्म 1916 में आज ही के दिन मध्य प्रदेश के ग्वालियर में हुआ था। पिता की पिता की मृत्यु के बाद जीवाजी राव 1925 में महाराजा बने। 1936 में उन्होंने आधिकारिक तौर पर सत्ता संभाली। वह महिलाओं की शिक्षा के पक्षधर थे और उनके शासन में विभिन्न महिला स्कूल व कॉलेजों की स्थापना हुई। इंजीनियरिंग में कॉलेज एम ग्वालियर भी उन्हीं की देन है। उन्नीस सौ सैंतालीस में देशों को, देश को आज़ादी मिलने के बाद महाराजा का दर्जा खत्म करने और राज प्रमुख का दर्जा दिया गया था। ये किचन का तौलिया आपको कर सकता है बीमार, और रसोई में कई कीटाणु हो सकते हैं मौजूद, हानिकारक बैक्टीरिया के वाहक हो सकते हैं गंदे टॉवल, तो ध्यान रखा करिए थोड़ा, नियमित सफाई जरूरी है, नमी से पनपते हैं बैक्टीरिया। निकारागुआ में अजो गरीब, गरीब डांस आप देखिए, मध्य अमेरिकी देश है ये। भोजन पर निर्भर करता है बच्चों का बीएमआई। मोटापे को कम करने के लिए वनस्पति आधारित फूड पैकेज का प्रयोग बेहतर है। एक जनवरी 2021 से फरवरी 2022 के बीच तिरानवे बच्चों के परिवार का किया गया अध्ययन। बॉडी मास इंडेक्स होता है ना, उसी की बात हो रही है। किशोरावस्था में तनाव से प्रसव के बाद अवसादग्रस्त होने का खतरा है, ये अनुसंधान कह रहा है। कुत्ते की देखभाल के लिए एक करोड़ रुपए की नौकरी लंदन में, देख लीजिए। याद देखेंगे मूवियों से जुड़ी हुई, फिल्मों से जुड़ी कहानी है, पढ़ना हो तो पढ़ लीजिए, छोड़ना है तो छोड़ लीजिए। और इस तरह से आप देखेंगे आज के न्यूज़पेपर की कहानी खत्म हुई है। थोड़ी आर्टिकल ज़्यादा थे आजकल, एडिटोरियल तो उसके बारे में बात करनी पड़ी। आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए और मेहनत करिए। देखिए आप लोग देखिए, बेमतलब में अपना टाइम बर्बाद मत करिए, मैं तो इतना ही सलाह दे सकता हूँ, बाकी आपकी मर्जी। और आप लोगों के जब मैसेज आते हैं तो मुझे भी दुख होता है कि आप मतलब फंस गए हैं इस तरह के चक्कर में, ठीक है।